हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं HRA को लेकर। आप सभी लोगों को पता है कि शिक्षा विभाग के माध्यम से बीपीएससी टीआरई फ़र्स्ट में सिलेक्टेड शिक्षक अभ्यर्थी हों या फिर राज्य में आप नियोजित शिक्षक अभ्यर्थी हों, आप सभी लोगों से शिक्षा विभाग के माध्यम से HRA को लेकर मंतव्य जो है आपका मांगा गया था कि आप यहाँ पर HRA मतलब हाउस रेंट जो है वो लेना चाहते हैं या फिर शिक्षा विभाग के माध्यम से जो आपका सरकारी आवास उपलब्ध कराया जा रहा है तो उसको आप यहाँ पर जो है वो लेना चाहते हैं, जो कि आपका सरकारी आवास छः भाग में जो है आपका डिवाइड था, जो कि one B H K, two B H K और थ्री बी एच के, और इसमें से आपका तीनों शेयरिंग और तीनों जो है आपका नॉन शेयरिंग था। तो इस तरीके से आपका टोटल जो है वो आपके छः प्रकार सरकारी आवास जो है आपके हो गए। और यहाँ पर यह भी बात करेंगे कि यदि मान लीजिए आप अपने से प्राइवेट जो है वो किराया वगैरह पे रूम भाड़ा लिए हैं तो आपका यहाँ पर टोटल कितना जो है आपका HRA बनेगा, चाहे आप किसी भी कैटेगरी किसी भी वर्ग के शिक्षक अभ्यर्थी हों। और यहाँ पर यह भी बात करेंगे कि जैसे मान लीजिए आप यहाँ पर सरकारी रूम जो है वो लेते हैं one B H K, two B H K, three B H K में शेयरिंग और नॉन शेयरिंग में, तो क्या जो आपका वेतन है उससे भी यहाँ पर जो है आपका रूम रेंट का जो है आपका कटौती होगा या फिर सिर्फ जो आपके HRA होंगे उसका ही यहाँ पर कटौती जो है आपका होगा। तो अंत तक आप जुड़े जुड़े रहेगा, चाहे आप B P S C T R E first में सिलेक्टेड शिक्षक अभ्यर्थी हों या फिर राज्य में शिक्षक अभ्यर्थी हों, जो भी आपका HRA से संबंधित डाउट होगा पूरा कोशिश रहेगा कि इस वीडियो के माध्यम से हर एक चीज़ जो है आपका क्लियर हो जाए। आप यहाँ पर न्यूज़पेपर में देखेंगे जहाँ पर आपका बोला गया कि विभाग ने नवनियुक्त शिक्षकों से पूछा कि आपको HRA चाहिए मतलब हाउस रेंट चाहिए या फिर सरकारी आवास चाहिए, जो कि ये आपका न्यूज़ पेपर में जो नियोजित शिक्षक अभ्यर्थी हैं उनको लेकर नहीं दिया गया है, लेकिन जो शिक्षा विभाग के माध्यम से ऑफिशियल लेटर जारी किया गया था उसमें नियोजित शिक्षक के बारे में भी मेंशन किया गया है। और जो आप जो आपका एजुकेशन डिपार्टमेंट बिहार गवर्नमेंट है उसके ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे तो जो आपका मंतव्य मांगा गया है तो वहाँ पर जो आपके गूगल फॉर्म है उसमें नियोजित शिक्षा का भी ऑप्शन जो है वो दे रहा है कि आप बीपीएससी के द्वारा चयनित शिक्षक अभ्यर्थी हैं या फिर आप नियो, नियो, नियोजित शिक्षक अभ्यर्थी हैं, तो आप वहाँ पर जाकर अपना मंतव्य जो है वो दे दीजिएगा। यहाँ पर आप न्यूज़पेपर में देखेंगे तो इसमें कुछ भी आपका खास नहीं है, बस यहाँ पर आपके राय को लेकर बोला गया है कि शिक्षा विभाग के माध्यम से आपसे राय जो है मांगा गया है कि आप सरकारी आवास या फिर HRA जो है वो लेना चाहते हैं, जो कि बहुत सारे शिक्षक अभ्यर्थी ऐसे हैं कि आप लोग इस पर गूगल फॉर्म जो है वो आप लोग नहीं सबमिट किए कि आप लोग सरकारी आवास लेना चाहते हैं या फिर HRA मतलब HRA जो आपका हाउस रेंट है उसे आप यहाँ पर लेना चाहते हैं। तो देखिए आपकी गलती है, आप लोग यहाँ पर क्या करेगा कि अभी भी जो आपके एजुकेशन डिपार्टमेंट बिहार सरकार की ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर जाकर आप गूगल फॉर्म जो है वो सबमिट कर दीजिएगा। देखिए आप गवर्नमेंट सेक्टर में है और जो भी आपके डिपार्टमेंट से चाहे आपका मंतव्य मांगा जा रहा हो या फिर राय मांगा जा रहा हो या फिर आपसे कोई उस तरीके का जवाब वगैरह मांगा जा रहा है तो आप उसका रिप्लाई या फिर उसका जवाब मतलब बहुत कम समय में दे दिया करिए, क्योंकि यदि मान लीजिए बार बार इग्नोर करते हैं तो कभी ऐसा भी होता है कि आपको तलब कर लिया जाता है या आपसे स्पष्टीकरण मांगा जाता है, कभी आपका वेतन भी कटौती कर दिया जाता है और कभी क्या है कि आपका वेतन वगैरह भी जो है आपका रोक दिया जाता है। तो इसलिए इन सभी चीज़ों को आप इग्नोर मत कर किया करिए। आप गवर्नमेंट सेक्टर में हैं तो जो भी आपके विभाग की तरफ से निर्देश आता है पूरा कोशिश करिए कि शिष्टाचार के तौर पर उसका पालन जो है आपको करना है। यहाँ पर आप देखेंगे तो शेयरिंग को लेकर बोला गया है कि आपके छह प्रकार के आवास जो है शिक्षा विभाग की तरफ से उपलब्ध जो है कराया जा रहा है।
One B H K, two B H K, three B H K, जो कि तीनों आपका शेयरिंग है और तीनों आपका नॉन शेयरिंग है, कि मतलब किसी अन्य शिक्षक अभ्यर्थी के साथ यहाँ पर उसे शेयर करना चाहते हैं या फिर आप यहाँ पर जो है उसे शेयर नहीं करना चाहते हैं। और विभाग की तरफ से मंतव्य, और यहाँ पर आप देखेंगे जो आपका HRA है टोटल आपका कितना यहाँ पर मिलता है, तो जो आपका HRA होता है वो आपका एक हज़ार रुपये से लेकर पाँच हज़ार एक सौ बीस रुपये तक जो है आपका यहाँ पर मिलेगा। हम खासतौर पर यहाँ पर बात करें बिहार की शिक्षक भर्ती को लेकर, तो देखिए बिहार सरकार की तरफ से जो आपका HRA डिसाइड किया गया वो आपका तीन कैटेगरी में जो है आपका विभाजित किया गया है। जो आपकी बेसिक सैलरी होती है, जो कि नीचे हम सैलरी को लेकर भी दिखाएंगे कि जो आपका बेसिक सैलरी होता है, यदि मान लीजिए आपका पोस्टिंग मतलब आपका नौकरी पटना में है तो जो आपका बेसिक सैलरी होगा उसका सोलह फीसदी आपको HRA जो है वो दिया जाएगा। यदि मान लीजिए आपका नगरीय निकाय में आपका यहाँ पर पोस्टिंग होता है तो आपका आठ फीसदी जो आपका बेसिक सैलरी होगा उसका आठ फीसदी आपका HRA मिलेगा। यदि आपका पोस्टिंग ग्रामीण क्षेत्र में होता है तो जो आपका बेसिक सैलरी होगा उसका यहाँ पर चार फीसदी जो आपका हाउस रेंट है मतलब HRA उसको यहाँ पर जो है आपका दिया जाएगा। इसका मतलब आप सभी लोगों को पता है कि बीपीएससी के द्वारा जितने भी आप प्राइमरी शिक्षक अभ्यर्थी हों या फिर आप यहाँ पर माध्यमिक या फिर उच्च माध्यमिक शिक्षक अभ्यर्थी हों और टीआरई सेकंड से भी जितने शिक्षक अभ्यर्थी जाएंगे, आप सभी लोग का पोस्टिंग कहाँ पर किया जाएगा, आप लोगों का पोस्टिंग ग्रामीण क्षेत्र के इलाके में जो है वो किया जाएगा। इसका मतलब यह है कि जो आपको लोग का बेसिक सैलरी होगा उसका यहाँ पर चार फीसदी आपका HRA मतलब जो आपका हाउस रेंट अलाउंस है वो आपको जो है मिलेगा। यहाँ तक आपका क्लियर हो गया। अब यहाँ पर सैलरी को लेकर देख सकते हैं, यदि मान लीजिए आप यहाँ पर वन टू फाइव के टीचर हैं तो जो आपका बेसिक सैलरी होगा वो आपका पच्चीस हज़ार रुपये प्रति महीना है। ये आप मत समझ लीजिएगा कि केवल पच्चीस हज़ार रुपये यहाँ पर जो है आपका सैलरी है। BPSC TRE फर्स्ट में जितने भी प्राइमरी शिक्षक अभ्यर्थी हैं आप लोग का सैलरी चौंतीस हज़ार आठ सौ रुपये कुछ है। यदि मान लीजिए उसमें आप HRA भी लेते हैं तो साढ़े पैंतीस या फिर छत्तीस हज़ार के लमसम आपका टोटल सैलरी जो है आपका होगा। मान लीजिए और कुछ बिहार सरकार की तरफ से और ऐड करता है मतलब किया जाता है तो वहीं आपका सैंतीस अड़तीस हज़ार के लमसम जो प्राइमरी शिक्षक अभ्यर्थी होंगे आप लोगों का सैलरी जो है हो जाएगा। तो यहाँ पर प्राइमरी के आप टीचर हैं, आपका बेसिक सैलरी पच्चीस हज़ार रुपये है। तो यदि मान लीजिए आपका पोस्टिंग पटना में है तो चार हज़ार रुपये, और यदि मान लीजिए किसी शहरी क्षेत्र में है तो आपका दो हज़ार रुपये, और ग्रामीण क्षेत्र में है तो आपका एक हज़ार रुपये HRA जो है वो दिया जाएगा। इसका मतलब यह है कि जितने भी BPSC TRE फर्स्ट में सिलेक्टेड शिक्षक अभ्यर्थी हों, चाहे प्राइमरी टीचर अभ्यर्थी हो या फिर माध्यमिक या फिर उच्च माध्यमिक शिक्षक अभ्यर्थी हो, आप लोगों का पोस्टिंग ग्रामीण क्षेत्र के इलाके में है। इसका मतलब यह है कि आपका जो HRA बनेगा वो आपका एक हज़ार रुपये प्रति महीना जो है आपको यहाँ पर मिलेगा। यहाँ पर किराए किराएदार को लेकर जो है आपका दिया गया, क्योंकि आप सभी लोग को पता है कि शिक्षा विभाग के माध्यम से एक नोटिस वगैरह टेंडर वगैरह जारी किया गया था। जितने भी ग्रामीण क्षेत्र वगैरह में किराएदार हैं, यदि आप शिक्षा विभाग को अपना मकान देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं। शिक्षा विभाग आपको जो भी उस मकान का किराया वगैरह या फिर रूम भाड़ा होगा, शिक्षा विभाग शिक्षा विभाग जो है उसको उसका भुगतान जो है वो करेगा। बाकी टेंडर वगैरह भी जारी किया गया था कि मान लीजिए कोई उस तरीके का ठेकेदार या फिर कोई उस तरीके की कंपनी वगैरह है जो सरकारी कॉलोनी कैंपस वगैरह होता है, वो यदि ग्रामीण क्षेत्र में बना देती है तो जितने भी वहाँ के शिक्षक अभ्यर्थी होंगे उससे संबंधित जितने भी पाँच किलोमीटर दूर छः किलोमीटर दूर, क्योंकि आप सभी लोग को पता है कि प्राइमरी स्कूल होता है उसमें भी बहुत सारे टीचर, सिक्स टू एट का स्कूल होता है उसमें भी बहुत सारे टीचर, नौवीं से दसवीं ग्यारहवीं से बारहवीं, तो बहुत सारे टीचर आ जाएंगे। तो कॉलोनी बना बनाने को लेकर भी टेंडर जो है आपका जारी किया गया था। तो इस तरीके से ये आपका न्यूज़पेपर है जो जो मतलब।
यहाँ पर जिनको भी किराया वगैरह देना है, मतलब रूम भाड़ा बिहार सरकार को, तो उनकी तरफ से बोला गया है कि हम लोग अपना देने के लिए जो है वो तैयार हैं। अब यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि ये जो आपका बेसिक सैलरी है और जो आपकी HRA है कितना जो है वो आपका बनेगा। ध्यान रखिएगा कि ये जो है वो आपका ऑफिशियल है या फिर नहीं, ये आपका कन्फर्म नहीं है, लेकिन लगभग लगभग आपका इसी के लमसम जो भी आपका यहाँ पर टोटल सैलरी है उसके बारे में यहाँ पर डिस्कस जो है आपका किया गया है। जैसे आप यहाँ पर देखेंगे जो आपके यदि प्राइमरी के मतलब आप शिक्षक अभ्यर्थी हैं और यहाँ पर बीपीएससी टीचर जो मतलब शिक्षक अभ्यर्थी है सिर्फ उनकी सैलरी को लेकर बोला गया है कि जो आपकी बेसिक सैलरी है वो यहाँ पर आपका पच्चीस हज़ार रुपये जो है आपका बेसिक सैलरी है, जिसमें जो आपके HRA हैं आप यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग का एक हज़ार रुपये जो है आपका HRA दिया जाएगा। आप यहाँ पर सोचेंगे कि सिर्फ चार प्रतिशत HRA क्यों दिया गया, क्योंकि BPSC tre 1st में जितने भी चयनित शिक्षक अभ्यर्थी हैं या फिर संभवतः BPSC TRE 2 में भी जितने चयनित शिक्षक अभ्यर्थी होंगे, आप सभी लोगों का पोस्टिंग जो है ग्रामीण क्षेत्र के इलाके में होगा, तो इसलिए आपका जो HRA है यहाँ पर चार प्रतिशत आपका जोड़ा गया है। तो आप यहाँ पर प्राइमरी शिक्षक हैं तो आपका जो HRA होगा हाउस रेंट वो आपका एक हज़ार रुपये, सिक्स टू एट के लिए टीचर हैं तो आपका एक हज़ार एक सौ बीस रुपये, और यदि वहीं आप नौवीं से दसवीं के लिए शिक्षक हैं तो आपका जो HRA बनेगा एक हज़ार दो सौ चालीस रुपये, और ग्यारहवीं से बारहवीं यानी पीजीटी के आप टीचर हैं तो आपका बनेगा एक हज़ार दो सौ अस्सी रुपये, और आप यहाँ पर प्राइमरी के प्रिंसिपल हैं तो आपका HRA बनेगा एक हज़ार दो सौ बीस रुपये, और यहीं आप यहाँ पर हेड मास्टर हैं प्लस टू के मतलब उच्च माध्यमिक के, तो जो आपका यहाँ पर HRA बन रहा है एक हज़ार चार सौ रुपये, चार सौ रुपये। ये आपका HRA हो गया चार फीसदी, इसका मतलब ग्रामीण क्षेत्र में आपका पोस्टिंग हुआ है तब। और आप, आप यहाँ पर सैलरी जो है वो देख सकते हैं, जो आप लोगों का बेसिक सैलरी होगा प्राइमरी टीचर का पच्चीस हज़ार रुपये, सिक्स टू एट के टीचर का अट्ठाईस हज़ार रुपये, और नौवीं से दसवीं के जो शिक्षक होंगे उनका यहाँ पर इकतीस हज़ार रुपये बेसिक सैलरी की बात करें, ध्यान रखिएगा। और ग्यारहवीं से बारहवीं तक के जो शिक्षक होंगे उनका बत्तीस हज़ार रुपये बेसिक सैलरी, और जो प्रिंसिपल होंगे उन जो हेड मास्टर हैं प्राइमरी स्कूल के तो उनका सैलरी है तीस हज़ार पाँच सौ रुपये, और हेड मास्टर प्लस टू के हैं तो पैंतीस हज़ार रुपये आपका बेसिक सैलरी है। इसमें आपका डी ए छियालीस परसेंट ऐड होगा। जो आपके मेडिकल है वो आपका यहाँ पर ए, ए, आपका मेडिकल जो आपको जो भी यहाँ पर फैसिलिटी गवर्नमेंट की तरफ से दी जाती है तो इतना आपका सभी लोगों को एक हज़ार रुपये आपका महीना जो है आपका है। और टोटल आप यहाँ पर देखेंगे तो आपका अड़तीस हज़ार पाँच सौ रुपये, और फिर यहाँ पर जो आपका प्राण वगैरह जी आई वगैरह, और यहाँ पर जो आपका नेट पेमेंट है आप यहाँ पर देखेंगे तो आपका जो नेट पेमेंट है इस तरीके से जो है आपका इतना जो है आपका दिया जाएगा। प्राइमरी टीचर का चौंतीस हज़ार आठ सौ बीस रुपये, सिक्स टू एट के टीचर का अड़तीस हज़ार आठ सौ बयासी रुपये, और नौवीं से दसवीं के जो शिक्षक होंगे बयालीस हज़ार नौ सौ चौवालीस रुपये, ग्यारहवीं से बारहवीं चौवालीस हज़ार दो सौ बानवे रुपये, बयालीस हज़ार दो सौ सैंतीस रुपये जो प्राइमरी के प्रिंसिपल होंगे। और जो हेड मास्टर होंगे प्लस टू के उनका यहाँ पर अड़तालीस हज़ार तीन सौ तीस रुपये जो है आपका यहाँ पर टोटल सैलरी जो आप लोगों को यहाँ पर जो आपका अकाउंट है उसमें यहाँ पर आपका मिलेगा। अब यहाँ पर आप लोग सोचेंगे कि यहाँ पर तो टोटल सैलरी आपका अड़तीस हज़ार रुपये दिख, दिखाई दे रहा है। तो देखिए जो आपका सैलरी होता है वो भी एक तरीके से आप पेंशन वगैरह समझ सकते हैं, उसमें आपका काटा जाता है, जो कि काटने के बाद यहाँ पर आपका जो सैलरी होता है वो आपका चौंतीस हज़ार आठ सौ बीस रुपये जो है आपका पर मंथली सैलरी प्राइमरी टीचर का। तो ये जो आपका नेट सैलरी है, ये आपका सैलरी पर जो आपके पर मंथली आपके अकाउंट में जो है आपके आएंगे, जो भी आप यहाँ पर BPSC tre 1st में जो शिक्षक अभ्यर्थी होंगे। तो ये आपका इस तरीके से जो है आपका सैलरी है, इतना जो है आपका HRA जो है आपका मिलेगा। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं कि कौन सा सही रूम है, क्या आपको अपना रूम किराया वाला मतलब सही है या फिर जो आपका शिक्षा विभाग की तरफ से आवास उपलब्ध कराया जा रहा है वो आपके लिए सही है। देखिए यहाँ पर क्या है कि नॉर्मल सी बात है, आप ग्रामीण क्षेत्र में आपका पोस्टिंग है तो नॉर्मल सी बात है आप ग्रामीण क्षेत्र में तो रूम वगैरह नहीं लेंगे, थोड़ा सा वहाँ से मार्केट में जाएंगे तो बहुत सारे जो शिक्षक अभ्यर्थी हैं उनका मतलब दस किलोमीटर दूर, पंद्रह किलोमीटर पंद्रह किलोमीटर दूर इतना इतना रेंज में आप लोग का कोई मार्केट वगैरह है तो वहाँ पर आप रूम लिए हैं। तो बहुत सारे अभ्यर्थी बताए कि वहाँ पर जो रूम भाड़ा है वो आपका दो हज़ार रुपये, मतलब मिनिमम हम बता रहे हैं दो हज़ार रुपये, किसी का तीन हज़ार रुपये, किसी का चार चार हज़ार रुपये है। मतलब वही लोग रूम भाड़ा किसी अन्य को सात सौ रुपये, आठ सौ रुपये या फिर बहुत ज़्यादा एक हज़ार रुपये में दे रहे थे। लेकिन जैसे पता चला कि यहाँ पर सरकारी नौकरी वाले आ रहे हैं और टीचर आ रहे हैं, इनकी, इनकी इतनी ज़्यादा सैलरी है, तो ऑटोमेटिक जो आपका रूम भाड़ा है वो आपका यहाँ पर दो हज़ार, तीन हज़ार, चार हज़ार रुपये ऐसे जो है आपका हो गया है। ये हम प्राइवेट की बात करें, जितने भी आप लोग यदि मान लीजिए आप किराया वगैरह रूम वगैरह लेते हैं तो उसका यहाँ पर रेंट इस तरीके से है। तो आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि यदि मान लीजिए जो आपका यहाँ पर HRA है उससे कम यदि आपका यहाँ पर रूम रेंट है, पहली बात। और दूसरी बात यहाँ पर यह है कि मान लीजिए आप किसी रिश्तेदार हो या फिर कोई जान पहचान हो या फिर अन्य कई साथी हो जहाँ पर आप लोग इस तरीके से रूम वगैरह लेकर रह रहे हो या फिर वहाँ से आने जाने का आपका विद्यालय का साधन हो, या फिर मान लीजिए बहुत सारे जो आपके स्कूल हैं वो ग्रामीण क्षेत्र के स्कूल हैं, लेकिन ग्रामीण क्षेत्र में भी मान लीजिए 500 मीटर या फिर एक आध किलोमीटर दूर के रेंज में मान लीजिए अच्छा खासा मार्केट है वहाँ पर है, तो जो आपका मतलब प्राइवेट रूम होगा उसी में आप रह सकते हैं, किसी भी तरीके का दिक्कत नहीं है, क्योंकि वहाँ पर भी आप देखेंगे तो एक हिसाब से सही है, कोई दिक्कत नहीं है। और जो आपका HRA होगा वो आपके अकाउंट में जो आपका सैलरी होगा उसमें आपका ऐड करके जो है आपका यहाँ पर दिया जाएगा। एक बात यहाँ पर यह भी ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर जो हमने यहाँ पर सैलरी बताया, इसमें यदि मान लीजिए आप यहाँ पर जैसे सरकारी मतलब शिक्षा विभाग के माध्यम से जो आप रूम वगैरह लेते हैं तो ये जो आपका HRA होगा ये आपको नहीं मिलेगा, ये आपका कट जाएगा और ये जब आपका कटेगा तो ये आपकी सैलरी जो है आपकी और यहाँ पर कम हो जाएगी। तो इस बात को ध्यान रखना, ऐसा नहीं कि आप सोच रहे हैं कि सरकारी आवास भी ले लें और जो हमारा सैलरी है वो जितना आपका मतलब काउंट हो गया चौंतीस हज़ार आठ सौ बीस रुपये प्राइमरी टीचर का था तो उतना ही आपका मिलेगा, तो उतना यहाँ पर नहीं मिलेगा। तो कौन सा सही है यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि ज़्यादा आपका सही है जो शिक्षा विभाग के माध्यम से आवास आपका उपलब्ध कराया जा रहा है वो, क्योंकि देखिए शिक्षा विभाग के माध्यम से ऐसा खराब अगर आपका आवास उपलब्ध नहीं कराया जाएगा, क्योंकि अलग आप बहुत सारे डिपार्टमेंट में देखते हैं कि उनको सरकारी आवास जो है मिला रहता है, लेकिन उन लोग क्या करते हैं कि उस आवास को छोड़कर मतलब प्राइवेट वगैरह अपना रूम वगैरह जो है वो लेते हैं। शिक्षा विभाग का आप आवास लेते हैं तो कई सारे जो है आपके पास बेनिफिट है। देखिए बेनिफिट में ये है, ये भी है कि जो आपका विद्यालय होगा उससे आपका नज़दीक होगा, क्योंकि शिक्षा विभाग के तरफ से जो अपर मुख्य सचिव उनके तरफ से कई बार जो है आपका बोला गया था कि आपको ग्रामीण क्षेत्र में ही मतलब रहना है, वहीं पर पढ़ाना है। इतना नहीं है कि आप बीस किलोमीटर दूर पच्चीस किलोमीटर दूर से डेली आ जा रहे हैं तो काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होगा। तो पहला बात यह है कि आप जो, जो भी शिक्षा विभाग के माध्यम से आवास मिलेगा वो आपसे नज़दीक रहेगा। दूसरी बात यह है कि कई शिक्षक जो है वो आपके साथ ही रहेंगे। साथ का मतलब यहाँ पर यह नहीं है कि आपके रूम में रहेंगे, साथ का मतलब यह है कि जैसे जो भी आवास मिलेगा तो ऐसा नहीं है कि एक शिक्षक के लिए यहाँ पर रूम मिलेगा तो एक शिक्षक के लिए पाँच सौ किलोमीटर मतलब पाँच सौ मीटर के दूर पर या फिर एक किलोमीटर दूर के दूर पर मिलेगा, ऐसा नहीं है। जहाँ पर भी आपका आपका आवास मिलेगा वहाँ पर दस शिक्षक या फिर बीस शिक्षक या फिर पचास शिक्षक, इस तरीके से जो है उस शिक्षक अभ्यर्थियों की संख्या जो है वो रहेगी। यदि मान लीजिए जो शिक्षा विभाग की तरफ से टेंडर वगैरह जारी किया गया था, यदि उस तरीके से आपका कैंपस वगैरह या फिर कॉलोनी वगैरह बनाकर दे दिया जाता है, जितना भी आपका समय जो भी आपका पाँच महीने छः महीने लगता है, तो उसमें तो और ज़्यादा जो है आपके बेनिफिट रहेंगे। तो इस तरीके से एक साथ कई शिक्षक अभ्यर्थी रहेंगे। और दूसरी बात यहाँ पर सुरक्षा को लेकर, देखिए नॉर्मल सी बात है, बिहार में आप ग्रामीण क्षेत्र में जाएंगे तो आपको ग्रामीण क्षेत्र में पुलिस वगैरह जो है बहुत कम मिलेंगे। वहाँ पर एक गोड़ैत होते हैं जो कि पुलिस का ही काम करते हैं और उनका पावर जो है वो पुलिस से कम जो है आपका नहीं होता है। तो यदि मान लीजिए सरकारी आवास में रहते हैं तो आपके पास सुरक्षा का मतलब ये भी है कि जिनके आवास में आप यहाँ पर रहते हैं, जिनको सरकार जो है मतलब सैलरी दे रही है, जो आपका HRA है वो काट के डायरेक्ट आपको जो है वो मतलब किराएदार को नहीं देना है पैसा, बल्कि शिक्षा विभाग खुद जो है उस किराएदार को पैसा देगी। तो आप समझ सकते हैं कि जो भी आपका रूम होता है या फिर जो भी घर है, यदि उस घर को सरकार ले लेती है या फिर उस घर का जो भी निगरानी हो या फिर उस घर का किराया किराएदार को सरकार देती है, तो एक तरीके से आप समझ सकते हैं कि वो जो घर है वो एक तरीके से जब तक किराया सरकार दे रही है वो सरकार का जो है आपका घर हो जाता है। और नॉर्मल सी बात है, आप सभी लोगों को पता है कि सरकार का घर हो या फिर सरकार का जो कुछ भी मतलब एक्स वाई जेड जो कुछ भी सामान हो उसका निगरानी सरकार के विभाग की तरफ से मतलब सरकार की तरफ से बहुत अच्छे तरीके से किया जाता है। तो नॉर्मल सी बात है, आपका सुरक्षा भी जो है आपका एक तरीके से आप देखेंगे तो जो आपका प्राइवेट रूम होगा, मतलब जो आपका प्राइवेट आप इस तरीके से कहीं जाकर रैंडम रूम वगैरह ले लेते हैं तो उससे आपका जो सरकारी आवास वाला होगा उसमें जो है आपका एक तरीके से ठीक ठाक जो है आपका सुरक्षा रहेगा। बाकी जिनका रूम लिए होंगे वो यदि किराएदार वहाँ भी रहते हैं तो उनका भी जिम्मेदारी बनता है, क्योंकि यदि मान लीजिए कुछ उस तरीके का अनहोनी या फिर कोई उस तरीके का होता है लूट वगैरह जो कुछ भी एक्स वाई जेड, ऐसा होना नहीं चाहिए, लेकिन मान लीजिए मतलब थोड़े समय के लिए तो जो किराएदार होंगे उनकी भी जिम्मेदारी बनती है आपकी सुरक्षा को लेकर, क्योंकि यदि मान लीजिए कुछ होता है इस तरीके से तो जो सरकार होगी वो भी किराएदार को जो है वो तलब कर लेगी, मतलब आपका मतलब किस तरीके से है, किस तरीके से जो है आपका घटना। तो इस तरीके से एक देखेंगे तो सुरक्षा आपका ठीक ठाक रहेगा, कोई दिक्कत जो है आपका नहीं होगा। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि कोई निकालेगा आपको नहीं, क्योंकि आज के डेट में आप सभी लोगों को पता है कि बहुत ज़्यादा कंपटीशन है। पता चले कि आप यहाँ पर दो हज़ार रुपये सैलरी दे रहे हैं, जो आपका किराया है प्राइवेट दो हज़ार रुपये दे रहे हैं, पता चले कोई आकर बोल दिया कि हम ढाई हज़ार रुपये देंगे, तो जो किराएदार है आपको निकाल देगा। प्राइवेट की हम बात करें, सरकारी आवास की नहीं, प्राइवेट में कि वो आपको निकाल देगा, क्योंकि नॉर्मल सी बात है, अब यदि वो अढ़ाई हज़ार रुपये दिया, आप यहाँ पर दो हज़ार छः सौ रुपये देंगे या फिर दो हज़ार सात सौ रुपये या फिर मान लीजिए एडवांस पैसा दिए या फिर तीन हज़ार रुपये देंगे तभी तो आपको रखेगा, नहीं तो आपको निकाल देगा। तो इसलिए सरकारी आवास में निकालने वाला जो है आपका कोई दुविधा नहीं है कि जो किराएदार है वो चाहे तो आपको निकाल दे या फिर शिक्षा विभाग चाहे तो आपको निकाल दे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आपको सरकारी आवास मिला है तो लगभग मैक्सिमम आप समझ सकते हैं कि जब तक आप आपका नौकरी रहेगा आप वहाँ पर रहना चाहते हैं तो आप वहाँ पर जो है वो रह सकते हैं, कोई भी आपको जो है वो नहीं निकालेगा। और यहाँ पर यह भी है, वेतन से भी जो है आपका रुपये कटेगा। बहुत सारे अभ्यर्थियों का मतलब इस तरीके से था कि मतलब हम यहाँ पर क्या करें, जब शिक्षा विभाग की तरफ से थ्री बी एच के जो है आपका यहाँ पर दिया जा रहा है तो हम यहाँ पर थ्री बी एच के जो है वो ले लेते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो आपका जो आपका HRA होगा और जो किराएदार का आपका एक रूम का सैलरी मतलब किराएदार से लिया जा रहा है, उसमें आपका ये देखा जाएगा कि जो आपका यहाँ पर HRA मिला है, उससे यदि उतना मान लीजिए होगा, जैसे मान लीजिए आपका एक हज़ार रुपये जो है आपका HRA मिला है और जो आपका, जो आप शिक्षा विभाग के माध्यम से रूम ले रहे हैं और शिक्षा विभाग उस किराएदार को जो पैसा दे रहा है तो यदि मान लीजिए वो किराया एक हज़ार रुपये ले रहा है तो नॉर्मल सी बात है ना आपको HRA के रूप में एक भी रुपये मिलेगा, ना ही आपका सैलरी से एक भी रुपये जो है आपके HRA मतलब उस किराएदार को जो है काट कर दिया जाएगा। कि क्योंकि यहाँ पर क्या है कि आपका HRA भी एक हज़ार रुपये था और किराया भी जो है वो आपका एक ही हज़ार रुपये है। लेकिन यदि मान लीजिए यहाँ पर क्या है कि नॉर्मल सी बात है, आप थ्री बी एच के लेते हैं, टू बी एच के लेते हैं और यहाँ पर क्या है कि आप किसी के साथ शेयरिंग भी नहीं करते हैं, तो आप समझ सकते हैं कि एक सिंपल रूम का इस टाइम पे हम बता रहे हैं बिहार का कि वहाँ पर दो हज़ार रुपये, डेढ़ हज़ार, दो हज़ार रुपये के लमसम जो है आपका किराया दो हज़ार, तीन हज़ार रुपये या फिर मान लीजिए उस तरीके का कंपटीशन है तो चार हज़ार रुपये में ही दे रहे, चार हज़ार रुपये में दे रहे हैं और आपका यहाँ पर HRA एक ही हज़ार रुपये बना। इसका मतलब है कि आपकी जो सैलरी होगी उससे यहाँ पर तीन हज़ार रुपये जो है आपका कटौती किया जाएगा। तो अभी इस तरीके से है, आप अपने से भी समझ सकते हैं जो आपका शेयरिंग और नॉन शेयरिंग है। शेयरिंग का मतलब यह है कि जैसे मान लीजिए आपका कोई ए, मतलब एक हज़ार रुपये में आप यहाँ पर क्या करते हैं कि शिक्षा विभाग आपको कोई एक हज़ार रुपये में, मतलब इसे हम बहुत कम यहाँ पर माना है कि एक हज़ार रुपये मान लीजिए एक हज़ार रुपये उस किराया है जो कि शिक्षा विभाग उस किराएदार को पैसा देगी और यहाँ पर आप लोग शेयरिंग करते हैं, कितने लोग, दो लोग जो है वो शेयरिंग करते हैं। इसका मतलब यह है कि यहाँ पर किराया आपका कितना हुआ, एक हज़ार रुपये हुआ, लेकिन जो आपका HRA मिला है दो लोग का मिल रहा है, तो इसका मतलब यह है कि वो आपका HRA दो हज़ार रुपये हुआ और किराया यहाँ पर एक ही हज़ार देना है। तो इसका मतलब शिक्षा विभाग मतलब जो आपका HRA का पाँच सौ रुपये है वो आपके आपके अकाउंट में देगी और जो आपके साथ अन्य जो शेयर किए हुए अभ्यर्थी होंगे पाँच सौ रुपये उनके अकाउंट में जो है वो इस तरीके से शिक्षा विभाग जो है वो देगा। इसका मतलब यही है कि जैसे मान लीजिए आपका जो HRA बनेगा उसमें आपका कम वेतन हो, मतलब ये जो आपका HRA है, HRA से यदि मान लीजिए आपका कम रूम रेंट है तो शिक्षा विभाग जो भी आपका HRA का पैसा करती है वो आपके अकाउंट में देगी। और यदि मान लीजिए आपका जो HRA होगा उससे ज़्यादा आपका किराया हो जा रहा है, जो कि सरकारी आवास भले ही आप लिए हैं, तो जो आपका सैलरी होगा उस सैलरी में से जितना भी आपका मैनेज करके शिक्षा विभाग आपका वेतन जो है वो यहाँ पर कटौती जो है वो करेगी। बाकी अभी के लिए, बाकी नॉर्मल सी बात है, शिक्षा विभाग जब सरकारी आवास लेगी तो नॉर्मल सी बात है किराएदार तो बोलेंगे कि हम इतना किराया लेंगे उतना किराया लेंगे, फिर शिक्षा विभाग और किराएदार में बैठेगा उसके बाद ही तो आप लोगों को यहाँ पर जो सरकारी आवास है वो यहाँ पर उपलब्ध कराया जाएगा, तो उस टाइम पर पता चलेगा। नॉर्मल सी बात है, यहाँ पर यदि शिक्षा विभाग चार हज़ार पाँच हज़ार रुपये में आपका यहाँ पर क्या करे कि कोई रूम वगैरह ले ले, चार हज़ार पाँच हज़ार में आपका कोई रूम वगैरह ले ले और फिर आपका एच आर यहाँ पर एक ही हज़ार रुपये बन रहा है, तो शिक्षा विभाग अपना मतलब घाटा थोड़ा ही सहेगी। तो इसलिए इन सभी चीज़ों को मैनेज किया जाएगा और आप आसानी से जो है वो समझ सकते हैं कि आपका जो सैलरी बेसिक मतलब एक हज़ार रुपये जो आपको HRA दिया जा रहा है तो उसके ऊपर आपका डिपेंड करता है कि सरकारी आवास का किराया शिक्षा विभाग कितना रुपये जो है वो दे रही है। और इसमें आप देखिए, इसमें आप चेंज भी कर सकते हैं। आप लोग यदि चाहते हैं कि हम अभी जो है वो HRA ले ले रहे हैं, फिर बाद में हम क्या करेंगे कि शिक्षा विभाग का आवास जो है वो लेंगे, या फिर मान लीजिए अभी शिक्षा विभाग का आप आवास लिए हैं और बाद में आप चाहते हैं कि हम HRA लेंगे, इसका मतलब शिक्षा विभाग का आवास जो है आप छोड़ना चाहते हैं, तो इस तरीके से कर सकते हैं। लेकिन इसमें आपका थोड़ा सा दिक्कत होता है, जो आपके डी होते हैं उनसे मतलब काफ़ी ज़्यादा दौड़ना वगैरह या फिर एप्लीकेशन वगैरह आपको रीज़न बताना पड़ेगा कि आप इस तरीके से क्यों करें। क्योंकि देखिए जब यदि मान लीजिए आप मतलब आप यदि मिलजुल कर जा रहे हैं तो आपका मैनेज हो जाएगा। मिलजुल कर जाने का मतलब यह है कि जैसे मान लीजिए आप यहाँ पर क्या है कि सरकारी आवास छोड़ना चाहते हैं और एक अन्य जो अन्य जो शिक्षक अभ्यर्थी है जो प्राइवेट रूम लेकर रहता है, लेकिन वो यहाँ पर क्या है कि सरकारी आवास लेना चाहता है, तो आप दोनों लोग जाकर मैनेज कर सकते हैं क्योंकि आपको छोड़ना है और उनको जो है वो सरकारी आवास लेना है, तो ऐसे में आसानी से हो सकता है। लेकिन आप यदि मान लीजिए आप अकेले हैं और आप पहले प्राइवेट रूम में रहते थे और आप यहाँ पर मतलब रूम भाड़ा लेकर रहते थे और अब यहाँ पर आप सोच रहे हैं कि हमको सरकारी आवास चाहिए, तो वहाँ पर जो आपका रिक्तियाँ होंगी, रिक्तियों का मतलब सरकारी आवास खाली होगा, उसके बाद ही आप लोगों को सरकारी आवास मिलेगा, अन्यथा खाली होने का इंतजार जो है वो करना पड़ेगा। बाकी छोड़ने को लेकर तो देखिए, छोड़ने को लेकर बहुत मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि नॉर्मल सी बात है आप छोड़ेंगे तो शिक्षा विभाग को तो उसका तो मतलब वेतन देना ही पड़ेगा, नहीं तो प्राइवेट मतलब किसी अन्य आदमी को रूम भाड़ा वगैरह देना पड़ेगा। तो ये आपका बहुत आगे का जो है आपका बात हो गया। बाकी अभी आपका मंतव्य मांगा गया है, अब देखिए कब तक ये फाइनल क्लियर होता है कि कब से जो है आपका सरकारी आवास जो है आपका शिक्षा विभाग के माध्यम से दिया जाता है। हालांकि ये मतलब जो आपका डगर है आपका काफ़ी कठिन है। बाकी अब देखिए किस तरीके से शिक्षा विभाग के माध्यम से और बिहार सरकार की तरफ से जो है आपका हैंडल किया जाता है। तो अभी के लिए यही अपडेट है। बाकी जैसे भी जो कोई भी अपडेट होता है हर एक चीज़ इस platform right to education Sonbhadra पे शेयर जो है कर देते हैं। सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस जो है वो जरूर कर लीजिएगा। बाकी मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all best, thank you for listening, God bless all, thank you.